अक्सर हमारे पास पेशेंट्स आते हैं अपनी FibroScan की रिपोर्ट लेके, जो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं, वरिड होते हैं कि इस रिपोर्ट में क्या आया है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम FibroScan की रिपोर्ट को इंटरप्रेट कर सकते हैं और क्या होता है FibroScan. तो जैसा आप देख सकते हैं कि FibroScan एक अल्ट्रासाउंड जैसी मशीन होती है जो अल्ट्रासाउंड की ही रेज हमारे liver में देती है और उससे हमें यह पता चलता है कि हमारे liver में कितना फैट है और कितना fibrosis यानी कितनी scarring है। अब fibrosis की जो स्टेजिंग है liver स्टिफनेस की, वो कुछ इस प्रकार है कि अगर हमारा एफ ज़ीरो या एफ वन है तो वो माइल्ड fibrosis होती है। अगर मॉडरेट fibrosis है तो उसे हम एफ टू कहते हैं। अगर सीवियर fibrosis है तो उसे हम एफ थ्री कहते हैं और cirrhosis को हम एफ फोर कहते हैं। जैसा आप इस फोटो में देख सकते हैं कि नो fibrosis या माइल्ड fibrosis में जो हमारा fibrosis का स्कोरिंग है वो 2.5 से लेकर 7 तक होता है। मॉडरेट में वो 7 से 9.5 तक होता है। सीवियर में 9.5 से लेकर 12.5 तक होता है और 12.5 से ज़्यादा fibrosis होने पे उसे cirrhosis कहा जाता है। जैसा आप इस रिपोर्ट में देख सकते हैं कि इन पेशेंट की जो fibrosis की स्कोरिंग है वो 6.8 है, यानी कि इनका जो fibrosis है वो माइल्ड fibrosis है। इसके अलावा जो दूसरी स्कोरिंग होती है वो हमारी fatty liver की स्कोरिंग होती है, जिसे हम कैप स्कोर के नाम से भी जानते हैं। जैसा आप इस टेबल में देख सकते हैं कि कैप स्कोरिंग अगर 150 से 248 है तो उसे स्टेटोसिस यानी fatty liver ग्रेड ज़ीरो कहा जाता है, जिसमें 10% या उससे कम liver में फैटी चेंजेस होते हैं। 248 से 260 तक ग्रेड वन fatty liver होता है, जिसमें अप टू वन थर्ड तक हमारे liver में फैटी चेंजेस होते हैं। 260 से 280 में ग्रेड टू fatty liver होता है, जिसमें वन थर्ड से टू थर्ड liver में फैटी चेंजेस होते हैं। और 280 से ज़्यादा अगर कैप स्कोर हो तो उसे ग्रेड थ्री fatty liver कहते हैं, जिसे जिसमें टू थर्ड से ज़्यादा liver में fatty liver होता है। क्यों FibroScan एक बेटर Test है? पहले liver की fibrosis और fatty liver के लेवल को पता करने के लिए हम लोग liver biopsy कराते थे। liver biopsy में यह रिस्क रहता है कि वो एक इन्वेजिव प्रोसीजर है जिसमें ब्लीडिंग का रिस्क रहता है और कई बार इन पेशेंट में ब्लीडिंग टेंडेंसी भी ज़्यादा होती है। तो उन सब रिस्क को अगर हम अवॉइड करना चाहते हैं तो उसके लिए FibroScan एक बहुत ही अच्छा Test है। और अगर इससे रिलेटेड आप कुछ और हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.